हेलो गाइज, कैसे हैं आप सभी? I hope अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Free radical substitution reaction के बारे में। तो इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, इससे पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा था और हमारा टॉपिक क्या चल रहा था। यदि आप पिछला वीडियो नहीं देखें तो उसको ज़रूर वॉच करें, तभी आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। तो हम लोग बात कर कर रहे थे types of organic reaction के बारे में। तो टाइप्स जो आप ऑर्गेनिक रिएक्शन को होते हैं उसमें हम फोर टाइप्स के बारे में बात करेंगे। पहला हमारा चल रहा था सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। जो टाइप्स होता है वो फोर टाइप्स का होता है, substitution reaction, addition reaction, elimination reaction और रीअरेंजमेंट रिएक्शन। तो इसमें हम लोगों ने पढ़ा था सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में S nucleophilic substitution reaction. Nucleophilic substitution reaction के भी दो पार्ट थे, एस एन वन और एस एन टू। और हमारा दूसरा क्या था, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। इसके भी दो पार्ट थे, एस ई वन और एस ई टू। यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ लिया था। आज हम थर्ड पार्ट में बात बात करेंगे Free radical substitution reaction. तो आइए सबसे पहले समझते हैं Free radical substitution reaction होता क्या है। जैसा कि यहाँ पर लिखा गया है, the substitution reaction in which free radical part of reagent will attack on carbon atom. तो जो Free radical पार्ट होता है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का, जो Free radical पार्ट होता है अटैकिंग रेजेंट का, वो will attack on carbon atom. तो वो क्या करता है, कार्बन एटम पे अटैक करता है। Such reaction are known as free radical substitution reaction. तो जो अटैकिंग रेजेंट होगा Free radical का, वो जिस कार्बन पे अटैक करता है उस प्रकार, जिस कार्बन पे अटैक करता है जो रिएक्शन उस प्रकार का होता है उसे हम कहते हैं क्या, free radical substitution reaction. In it is rare mechanism and it takes place in presence of sunlight, high temperature, high pressure. तो ये जो क्रिया होती है ये रेयर केस में होती है और इसमें सनलाइट, हाई टेम्परेचर या हाई प्रेशर की उपस्थिति रखना आवश्यक होता है। इसमें लगभग 500 एबव टेम्परेचर देना पड़ता है। तो आइए सबसे पहले इसमें हम बात करते हैं क्लोरीनेशन ऑफ मीथेन के बारे में। Chlorination of methane, chlorination of methane, chlorination of of methane. तो इसमें क्या करेंगे, मीथेन की क्रिया क्लोरीन से कराएंगे। जैसा कि इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें हैं इसमें। यदि आप मीथेन ले लिया मैंने, जैसे C H four, C H four ले लिया और क्लोरीन ले लिया, इसमें दो कंडीशन है। यदि आप एक्सेस अमाउंट में, यदि मेथ-, यदि मीथेन को आप एक्सेस अमाउंट में लेंगे तो ये जो क्रिया होगी एच एन की उपस्थिति में, ये केवल एक ही स्टेप में होगी और ये हमारा क्या बनेगा, मिथिल क्लोराइड और एच सी एल बनेगा। ध्यान देंगे आप, यदि आप एक्सेस अमाउंट में मीथेन ले रहे हैं तो ये क्रिया क्या होगी, एक ही स्टेप में होगी। अगर आप एक्सेस अमाउंट में क्लोरीन को ले लें, क्या करें, इसके स्थान पे क्या करें, मीथेन के जगह पर, मतलब जो मीथेन है उससे ज़्यादा मात्रा में क्या ले लें, क्लोरीन ले लें, एक्सेस अमाउंट में क्या करें, क्लोरीन ले लें। तो ये जो क्रिया होगी ये तब तक होगी जब तक इस मीथेन का पूरा हाइड्रोजन रिप्लेस नहीं हो जाएगा। जैसा कि इसको आप बना सकते हैं ऐसे C H four plus C L two से मैं इसकी क्रिया करा दूँ एच न्यू की उपस्थिति में, तो ये क्रिया तब तक होगी जब तक पूरा हाइड्रोजन यहाँ से रिप्लेस नहीं हो जाएगा। तो ये बनेगा C H three C L और हमारा एच सी एल क्या हो जाएगा, यहाँ बाहर हो जाएगा। अगेन क्या करेंगे, इसकी क्रिया सी एल टू से कराएंगे, ये क्रिया होती रहेगी तब तक जब तक पूरा हाइड्रोजन गायब नहीं हो जाएगा। तो अगेन हमारा क्या बनेगा, आगे ये बनेगा हमारा C H two C L two और हमारा एच सी एल यहाँ क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। अगेन पुनः हम क्या करेंगे, सी एल टू से क्रिया करा देंगे और एच सी एल हमारा क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। और ये क्या बनेगा, C H C L three बनेगा। अगेन हम क्या करेंगे, फिर क्लोरीन की क्रिया करा देंगे सी एल टू की क्रिया एच न्यू की उपस्थिति में, तो पुनः क्या होगा हमारा, ये बनेगा सी सी एल फोर बन जाएगा और एच सी एल क्या हो जाएगा, एच सी एल बाहर हो जाएगा। तो आप लोगों ने क्या देखा इसमें, यहाँ पर जो हाइड्रोजन था क्लोरीन यदि एक्सेस अमाउंट में ले लेंगे तो ये क्रिया तब तक होगी जब तक पूरा हाइड्रोजन रिप्लेस नहीं हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर कराया गया है। तो ये हमारा क्या हो गया, क्लोरीनेशन ऑफ मीथेन हो गया। ये, ये मतलब इतने स्टेप में होगा जब तक पूरा हाइड्रोजन रिप्लेस नहीं होगा। तो अब, अब आइए देखते हैं क्लोरीनेशन ऑफ मीथेन का मैकेनिज्म। तो आप जैसा कि देख रहे हैं यहाँ पर रिएक्शन लिखा गया C H four C L two की एच न्यू की उपस्थिति में क्रिया करेंगे तो सी एच थ्री सी एल बनेगा और एच सी एल बनेगा। अब आइए इसमें मैकेनिज्म देखते हैं। इसमें फर्स्ट स्टेप में क्या होगा, chain initiation step. Chain initiation का मतलब होता है यहाँ से रिएक्शन स्टार्ट होगा, Free radical क्या होगा, प्रोड्यूस होगा। तो यहीं पर लिख देंगे free radical produce, free radical produce. यहाँ क्या होगा, Free radical produce होगा। तो यहाँ पर हम क्या लेंगे, क्लोरीन का अणु लेंगे और उसका क्या करा देंगे, होमोलिटिक बॉन्ड फिजन करा देंगे। होमोलिटिक बॉन्ड फिजन कराएंगे तो हमारा क्या बनेगा, एच न्यू की उपस्थिति में होमोलिटिक बॉन्ड फिजन हुआ है। यहाँ पर होमो का मतलब होता है बराबर, होमोलिटिक का मतलब होता है बराबर, और फिजन, फिजन मतलब टूटना। तो जब इलेक्ट्रॉन दोनों तरफ बराबर जाएगा टूटकर तो उसको हम क्या कहेंगे, होमोलिटिक बॉन्ड फिजन कहेंगे। इसको अर्ध तीर के द्वारा दिखाया जाता है। तो हमारा क्या बनेगा, क्लोरीन रेडिकल बनेगा। ये क्या बन जाएगा, ये रेडिकल जनरेट हो जाएगा फर्स्ट स्टेप में। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो क्लोरीन है अब ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, मीथेन से क्रिया करेगा। तो अगला स्टेप हम, हमारा है चैन प्रोपिगेशन। तो इसमें तीन स्टेप होता है क्लोरीनेशन ऑफ मीथेन में। पहला हमारा है चेन इनिशिएशन और दूसरा क्या है, चेन प्रोपिगेशन। तो आइए अब समझते हैं चेन प्रोपिगेशन में क्या होगा। तो इसमें क्या होगा, Free radical, इसमें Free radical बनता है और इसमें और Free radical बनेगा, मतलब इसमें Free radical प्रोड्यूस हुआ है, इसमें और भी Free radical का निर्माण होगा। तो इसमें क्या करेंगे, मीथेन से क्रिया करेंगे क्लोरीन रेडिकल का।
यहाँ पर ये लिखा गया है मेथेन, और इस पर क्रिया किसकी होगी, क्लोरीन Free radical का। तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ से हम क्या करेंगे, इसका होमोलिटिक बॉन्ड फिजन करा देंगे। अब देख रहे हैं यहाँ सी एल रेडिकल है, तो सी एल रेडिकल किसके पास जाना चाहेगा, एक तो कार्बन, कार्बन के पास Free radical है यहाँ पर, और एक क्या है, एक हाइड्रोजन के पास Free radical है। तो कहाँ जाना चाहेगा, ये वहाँ जाना चाहेगा जहाँ पर इसका स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा। तो आप जानते हैं, आप चाहें तो C H three C L बना सकते हैं और चाहे एच सी एल बना सकते हैं, लेकिन जो क्लोरीन होगा वो हाइड्रोजन के साथ क्या बनाएगा, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाएगा। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, ये हाइड्रोजन के साथ बना, बॉन्ड बनाएगा, क्या बन जाएगा एच सी एल, और ये हमारा मिथिल रेडिकल अलग हो जाएगा। ये हमारा क्या बनेगा, मिथिल रेडिकल बनेगा। तो हमेशा याद रखिए, ये क्लोरीन वहाँ जाएगा, उसके साथ बॉन्ड बनाएगा जहाँ पर इसका स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा। तो हाइड्रोजन के साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनता है, जबकि यदि आप सी एल का कार्बन से बॉन्ड बना दें तो इसके, इसमें जो क्लोरीन का बॉन्ड और कार्बन का बनेगा, ये, ये हाइड्रोजन एच सी एल की तुलना में क्या होगा, वीक होगा, इसलिए ये क्या करेगा, क्लोरीन हाइड्रोजन से बंध बनाएगा। अब आगे क्या होगा, यहाँ पर जो मिथिल रेडिकल आया है ये क्या करेगा, फिर क्लोरीन से क्रिया करेगा, सी एच थ्री रेडिकल। यहाँ क्या किया, क्लोरीन ने मीथेन के बॉन्ड को क्या कर दिया, तोड़ दिया। तो अब क्या करेगा, मिथिल रेडिकल भी क्या करेगा, यहाँ पर क्लोरीन ने मिथिल मतलब मीथेन की दुनिया बर्बाद किया, तो यहाँ पर क्या करेगा, यहाँ पर मिथिल रेडिकल भी क्या करेगा, क्लोरीन की दुनिया बर्बाद करेगा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे सी एल। अब ये क्या करेगा, मिथिल रेडिकल इस पर अटैक करेगा, तो इसका भी हम क्या करेंगे, होमोलिटिक बॉन्ड फिजन करा देंगे। तो एक, एक रेडिकल इस क्लोरीन पे आएगा, एक रेडिकल इस क्लोरीन पे आएगा, तो यहाँ से क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा C H three C L बन जाएगा, और पुनः सी एल रेडिकल क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। अब ये सी एल रेडिकल बाहर हो गया तो ये क्या करेगा, ये अगेन पुनः क्या करेगा, पुनः ये फिर मीथेन पे अटैक करेगा, फिर मीथेन का बॉन्ड टूटेगा, फिर यही बनेगा। और आगे क्या मिथिल रेडिकल निकलेगा ना, तो मिथिल रेडिकल निकलेगा तो क्या करेगा, क्लोरीन ने इससे इसके बॉन्ड को तोड़ा है ना, तो क्या करेगा, मीथेन मिथिल रेडिकल भी क्या करेगा, इस क्लोरीन के बॉन्ड को तोड़ेगा। तो ये प्रोसेस क्या होगा, ये प्रोसेस चलता रहेगा। और ये जो प्रोसेस होता है ये एक्सोथर्मिक होता है। ये क्या होता है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है। ये एक्सोथर्मिक किसके साथ दिखाएगा, फ्लोरीन, क्लोरीन और ब्रोमीन के साथ दिखाएगा, आयोडीन के साथ ये नहीं दिखाता है। तो ये प्रोसेस जो हमारा दूसरा है वो एक्सोथर्मिक होता है, जबकि जो चैन इनिशिएशन स्टेप होता है ये क्या होता है, एंडोथर्मिक होता है। इसको भी याद रखेंगे, एंडोथर्मिक। तो यहाँ पर जो हमारा पहला स्टेप है, पहला हमारा चैन इनिशिएशन स्टेप ये होगा इंडोथर्मिक। इंडोथर्मिक का मतलब होता है एनर्जी को एब्जॉर्ब करना। जब एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा तभी तो कोई बॉन्ड टूटेगा। तो ये आपको समझ में आया होगा पहले क्या हुआ है, यहाँ पर होमोलिटिक बॉन्ड फिजन हुआ है तो दो रेडिकल हमें प्राप्त हुआ। तो ये जो क्लोरीन का रेडिकल है ये क्या किया, मीथेन पे अटैक किया।
तो मीथेन पर अटैक किया तो इसका एच सी एल एच के साथ क्या कर लिया, बॉन्ड बना लिया, एच सी एल बॉन्ड बना लिया। यहाँ का, यहाँ क्या आ गया, C H three methyl radical आ गया। तो यहाँ पर क्लोरीन ने मेथेन के बॉन्ड को तोड़ा, तो ये क्या करेगा, जो मेथिल रेडिकल है ये भी क्या करेगा, क्लोरीन के बॉन्ड को तोड़ेगा। तो सी एच थ्री सी एल बन जाएगा। फिर उसके बाद पुनः हमें सी एच थ्री रेडिकल प्राप्त होगा। ये क्या होगा, पुनः क्या करेगा, मेथेन पर अटैक करेगा। तो ये प्रोसेस हम चलता रहता है। तो चलिए अब अगला प्रोसेस देखते हैं। लास्ट स्टेप हमारा chain termination step. Chain termination step, chain termination step में क्या होता है, इसमें आप ध्यान देंगे, इसमें Free radical जो है उसका क्या करेंगे हम, कंबाइन करेंगे। तो इसमें Free radical क्या है, Free radical हमारे पास सी एल है और क्या है, C H three methyl radical, ये दो हमारे रेडिकल हैं। तो इसका क्या हो जाएगा, कंबाइन होगा। तो इसमें क्या होता है, कंबाइन होता है थर्ड स्टेप में। तो जैसे हमारे पास सी एल रेडिकल है और सी एल रेडिकल का, इसका कंबाइन करेंगे तो हमारा क्या बन जाएगा, ये सी एल टू बन जाएगा। और दूसरा हमारा क्या है, सी एच थ्री रेडिकल, तो C H three radical C H three radical का कंबाइन कराएंगे तो क्या बन जाएगा, ये इथेन बन जाएगा, C H three C H three. और अगला क्या हमारा है, एक मेथिल रेडिकल है, एक सी एल रेडिकल है, तो इसका भी कंबाइन करा देंगे तो C H three radical plus C L radical, तो हमारा क्या बन जाएगा, C H three C L बन जाएगा। तो ये हमारा क्लोरीनेशन ऑफ मीथेन का मैकेनिज्म था। I hope guys आप लोगों को ये समझ में आया होगा। तो जो क्लोरीनेशन ऑफ मीथेन का मैकेनिज्म होता है वो थ्री स्टेप में होता है। पहला हमारा चैन इनिशिएशन स्टेप, और इस प्रोसेस को कहते हैं हम इंडोथर्मिक। इंडोथर्मिक क्या होता है, इसमें एनर्जी एब्जॉर्ब होती है, इसलिए यहाँ बॉन्ड क्या होता है, टूटता है और Free radical जनरेट होता है। और पहला स्टेप है चैन इनिशिएशन में क्या होगा, इसमें जो मतलब क्या होता है, Free radical प्रोड्यूस होता है। और दूसरा है चैन प्रोपिगेशन स्टेप में, इसमें क्या होता है, और Free radical प्रोड्यूस होता है। और थर्ड स्टेप है हमारा चैन टर्मिनेशन स्टेप, इसमें क्या होता है, Free radical का कम्बिनेशन होता है। तो कम्बिनेशन करके ये सभी प्रोडक्ट बन, तो ये आप लोगों को समझ में आया होगा। तो हमारा जो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन था वो थ्री टाइप्स का था, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, न्यूक्लियोफिलिक और Free radical. तो तीनों हमारा समाप्त होता है। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। अगला जो हमारा वीडियो है वो एडिशन रिएक्शन पर होगा। तो आप लोग पढ़ाई करते रहें। All the very best.